Hello friends, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप YouTube में स्टोरी कैसे डाल सकते हैं। मतलब कि जैसे Facebook में, इंस्टाग्राम में स्टोरी डालते हैं, उसी तरह आप YouTube में कैसे स्टोरी डाल सकते हैं, यही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि YouTube में स्टोरी डालने के फायदे क्या होते हैं। YouTube में जब आप स्टोरी डालते हैं तो उसमें क्या होता है कि जैसे मान लीजिए आपने एक स्टोरी डाली और उसमें ये बोला कि दोस्तों मेरा नया वीडियो आ गया है, तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, तो वो लोग आपका वीडियो वहां से देख लेते हैं। तो उससे क्या होता है कि उस वीडियो में जब ऐड आएंगे तो उसमें तो आपको पैसा मिलेगा। तो आप स्टोरी कैसे लगाएंगे ये सब कुछ मैं आपको विस्तार से समझाने वाला हूं। और एक बात और, मैं आपको वीडियो के लास्ट में ये बताने वाला हूं कि कितने सब्सक्राइबर पर आपको स्टोरी का ऑप्शन मिलता है, ठीक है ना। तो लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो प्लीज अपने भाई के चैनल Technical Ratnakar चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। YouTube में स्टोरी लगाने के बारे में जानने के लिए हमें मोबाइल की स्क्रीन पर जाना पड़ेगा। अगर मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर समझाऊंगा ना तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो चलिए हम मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं।
YouTube में स्टोरी लगाने के लिए हम मोबाइल की स्क्रीन पर आ गए हैं। तो यहाँ से सबसे पहले आपको क्या करना है कि YouTube ओपन कर लेना है। तो मैं YouTube ओपन कर लेता हूँ। YouTube ओपन होने के बाद इसको थोड़ा नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे और ये देखिए यहाँ पर स्टोरी का ऑप्शन आ गया है। तो यहाँ पर प्लस का आइकन है ना, तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप स्टोरी लगा सकते हैं। और स्टोरी लगाने का एक तरीका और है, यहाँ से मैं बैक करता हूँ और ये देखिए यहाँ नीचे प्लस का आइकन एक और दिख रहा है, तो इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ लिस्ट खुल जाएगी और उसमें सबसे पहले क्रिएट अ शॉर्ट का ऑप्शन आ रहा है, दूसरा नंबर अपलोड अ वीडियो का आ रहा है, तीसरा नंबर गो लाइव का आ रहा है और चौथा नंबर गो लाइव टुगेदर का आ रहा है और फिफ्थ नंबर आ रहा है एड टू your story. तो आपको इसी स्टोरी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको क्या करना है कि जैसे मान लीजिए आप फोटो क्लिक करना चाहते हैं तो यहाँ पर एक फोटो कर लेंगे, ऐसे आपकी फोटो आ जाएगी, ठीक है ना। लेकिन मैं वीडियो क्लिक करना चाहता हूँ तो यहाँ से बैक कर देता हूँ। अगर आपको वीडियो बनाना है, जैसे मान लीजिए वीडियो लोग बनाते हैं, कहते हैं कि भाई मेरा एक नया वीडियो आ गया है, तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। तो यहाँ से आपको क्या करना है कि इसको पुश करना, जब तक आप पुश किए रहेंगे ना तब तक आपका वीडियो बनता रहेगा। तो इस तरह आप एक वीडियो बना सकते हैं। अब आपको क्या करना है कि इसको यहाँ से एडिट भी करना है। तो एडिट कैसे करेंगे, जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं सबसे ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं कि पहला ऑप्शन वीडियो का आ रहा है, तो इस वीडियो पर क्लिक करके आप यहाँ से एक अपने चैनल का वीडियो दे सकते हैं, मतलब कि वीडियो की लिंक दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए मैं ये वाले वीडियो की लिंक देना चाहता हूँ तो इस वीडियो पर क्लिक कर देता हूँ, तो इस वीडियो की लिंक यहाँ पर लग जाएगी, ठीक है।
अगर आप इसको छोटा करना चाहते हैं तो छोटा भी कर सकते हैं। ओके, और सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। ये फर्स्ट नंबर पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ से अगर आप लोकेशन देना चाहते हैं अपने एरिया की, जहाँ आप रहते हैं वहाँ की लोकेशन देना चाहते हैं, तो इस सेकंड नंबर ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप लोकेशन दे सकते हैं। फिलहाल मैं लोकेशन नहीं देता हूँ, इसको बैक कर देता हूँ। अब इसके बाद अगर आप किसी को मेंशन करना चाहते हैं तो यहाँ मेंशन पर क्लिक करके यहाँ से आप मेंशन कर सकते हैं। मतलब किसी दूसरे चैनल को मेंशन करना चाहते हैं तो यहाँ से आप सर्च करके उस चैनल को मेंशन कर सकते हैं। फिलहाल मैं मेंशन नहीं करूंगा, इसको बैक कर देता हूं। इसके बाद ये इमोजी जो आपको लगाना है वो इमोजी लगा सकते हैं। मैं थोड़ा इसको नीचे की ओर स्क्रॉल करता हूं और एक इमोजी देख लेता हूं। जैसे मैं ये वाली इमोजी लगाना चाहता हूं तो ये वाली इमोजी मैं सिलेक्ट कर देता हूं। ठीक है, अब इसको मैं यहाँ पर अपने हिसाब से एडजस्ट कर दूंगा इमोजी को। जैसे मान लीजिए मैं ये कर दूंगा, ये ठीक, ये वाली इमोजी मैंने लगा दिया। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। अब आपको क्या करना है कि सेकंड नंबर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है यहाँ पर। तो यहाँ से आप कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं गुड वीडियो लिख देता हूँ, गुड वीडियो, ये गुड वीडियो मैंने लिख दिया। अगर आप ये रेड कलर को दूसरे कलर में चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं ग्रीन कर देता हूँ, ये ग्रीन कर दिया, कुछ लोग ब्लैक कर देते हैं, मैं ग्रीन ही कर देता हूँ। ठीक है, ग्रीन करने के बाद इसको आप छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए छोटा हो गया, बड़ा करना है बड़ा कर सकते हैं। मैं यहाँ इसको छोटा ही कर देता हूँ और उसके बाद इसको यहाँ पर पुश करेंगे और इसको ले जा कर के ऊपर खिसका कर रख देंगे। ठीक है, तो ये अच्छा लग रहा है। अब आपको कुछ इफेक्ट लाना है, मतलब फिल्टर करना है अपने वीडियो को, तो यहाँ फिल्टर पर क्लिक करके यहाँ से कुछ भी फिल्टर कर सकते हैं, मतलब अपने वीडियो को एडिट कर सकते हैं। तो मैं सिंपल ही रहने देता हूँ, ये सिंपल कर दिया। अब इसको थोड़ा बैक करता हूँ। इसके बाद अगर आप अपने वीडियो को कट करना चाहते हैं तो यहाँ सीजर के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप अपने वीडियो को कट भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए इतना वीडियो आपको लगाना है, ओके, और यहाँ डन पर क्लिक कर देंगे तो आपको उतना ही वीडियो लगा रहेगा। अब जैसे मान लीजिए आप साउंड हटाना चाहते हैं तो साउंड यहाँ पर इसको बंद कर देंगे तो जो आवाज़ है वो नहीं आएगी। फिलहाल इस आवाज़ को मैं खोल देता हूँ, मतलब कि ओपन कर देता हूँ। ठीक है, अब अगर आप अपने वीडियो को सेव करना चाहते हैं अपनी गैलरी में तो यहाँ से सेव भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं सेव नहीं करना चाहता, यहाँ पोस्ट करना चाहता हूँ तो यहाँ पोस्ट पर क्लिक कर दूंगा तो ये वीडियो आपका पोस्ट हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ आपका वीडियो जो है तो लग जाएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि वीडियो लगा है या नहीं लगा है। ये देखिए दोस्तों, मेरे चैनल में स्टोरी लग गई है। जैसे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ तो ये देखिए यहाँ पर मेरी स्टोरी लग चुकी है। ठीक है ना, तो इसी तरह आप भी अपने यूट्यूब चैनल में स्टोरी लगा सकते हैं। ओके, अब एक इंपॉर्टेंट बात है, जितने लोग आपके चैनल की स्टोरी देखेंगे ना तो वो यहाँ सीन पर दिखाएगा कि मतलब कितने लोग आपकी स्टोरी देख रहे हैं और कितने लोगों ने आपकी स्टोरी देखकर सब्सक्राइब किया, वो सब्सक्राइबर यहाँ पर बताएगा। ठीक है ना, और यहाँ पर डेट बताएगा कि मतलब कब से कब तक आपके चैनल में स्टोरी ये लगी रहेगी। ठीक है, तो इसी तरह आप भी अपने चैनल में स्टोरी लगा सकते हैं।
मैंने कहा था कि वीडियो के लास्ट में मैं बताऊंगा कि कितने सब्सक्राइबर पर आपको स्टोरी का ऑप्शन मिलता है। जब आपके चैनल में दस हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे तब आपको स्टोरी का ऑप्शन मिलता है। दस हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे लेकिन वो दो वीक के बाद बताएगा। क्या होता है कि कभी-कभी दस हज़ार सब्सक्राइबर तो हो जाते हैं, फिर कभी-कभी डाउन भी हो जाते हैं, मतलब सौ दो सौ सब्सक्राइबर डाउन हो जाते हैं। उसकी वजह से वो दो वीक तक समय लेता है कि आपके सब्सक्राइबर डाउन तो नहीं हो रहे हैं। अगर डाउन हो जाते हैं तो इससे क्या होता है कि दस हज़ार का क्राइटेरिया कंप्लीट नहीं होता, उससे पहले नहीं मिल सकता। तो जब आपके चैनल में दस हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो आपको भी स्टोरी का ऑप्शन मिल जाएगा। तो I hope कि वीडियो आपको समझ में आ गया होगा और ये वीडियो आपको अच्छा भी लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है ना तो अपने भाई के चैनल Technical Ratnakar चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you दोस्तों।